बड़ी खबर लखनौ से है सपा सरकार में कदावर मंतरी रहे गायत्री प्रिसाद प्रजापती पर रेप का आरोप लगाने वाली महिला गिरफतार हो चुकी है महिला के खिलाफ दर्ज है गायत्री उसके बेटे के साथ मिलकर वसूली करने की F.I.R आपको बताएं गोमती नगर एक्स्टेंशिन पुलिस ने आरोपी महिला को गिरफतार किया है महिला पर लखनौ के कई थानों में गंभीर धाराओं में मुकदमे दर्ज हैं आशियाना स्थित घर से महिला की गिरफतारी होई है मामले में पुर्व मंतरी गायत्री परचापती उनके बेटे अनल परचापती को पहले ही भेजा जा चुका है जेल यह आपको बता दे और अब महिला के खिलाप कोट ने भी गेर जमानती वारेंट जारी किया था मामला था इस महिला पर वसूली का इस पूरे मामले पर एक नई अपडेट ये है कि ये महिला गिरपतार हो चुकी है महिला के खिलाफ कोट ने गहर जमानती वारिंट जारी किया था इसी मामले में आपको बताते चले कि पुरुमंत्री गायत्री प्रजापती जेल में है और उनके बेटे को भी जेल भेजा जा चुका है आशियाना से इस महिला की गिरपतारी हुई है और सिर्फ कोट की तरफ से गहर जमानती वारिंट ही नहीं अगर देखे कई गंभीर धाराओं में कई मामले धर्ज है गोंती नगर एक्स्टेंशन पुलिस ने इस आरोपी महिला को गिरपतार किया है माईला के खिलाप कई मामले धर्ज हैं वसूली करने का आरोप है एबी पी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी